Hi twelfth, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं tabita और हम लोग आज करने वाले हैं share capital चैप्टर में कुछ ऐसी टर्म्स जो हमारे एग्जाम्स में आ जाती है और हमें पता ही नहीं होती। सो, आज मैं इस चैप्टर में से तीन ऐसी टर्म्स कवर करने वाली हूँ जो पेपर में आ जाती है और हमें नहीं पता होती। तो इस वीडियो को एंड तक देखना है गाइस, और अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना है, ठीक है। सो, सबसे पहली टर्म मैंने ली है इसमें preferential allotment. Preferential allotment क्या होता है? देखो जैसे इसका नाम है ना preferential allotment, यानी कि आप प्रेफरेंस देते हो अलॉटमेंट को। सो, इसमें क्या होता है कि हम लोग पहले डिसाइड कर लेते हैं कि हमने अपने शेयर किसको इशू करने हैं at the pre determined rate, की इतने रेट पर हम आपको शेयर इशू करने वाले हैं। So it is pre decided, सब कुछ पहले से डिसाइडेड है। सो, इसे preferential allotment कहते हैं। अब आप ऐसे शेयर्स किन्हें अलॉट करोगे? आप ऐसे शेयर अलॉट करते हो गाइस अपने प्रमोटर्स को, अपने इन्वेस्टर्स को, जिनसे आप ऑलरेडी, जिनको आप ऑलरेडी जानते होते हो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, अपने सप्लायर्स को। सो बुक में क्या लैंग्वेज लिखी है? Preferential allotment means allotment of shares at predetermined price to the pre-identified people, ठीक है, who are interested in taking a strategic stake in the company, जो इंटरेस्टेड है कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्ट करने के लिए। सो मे बी प्रमोटर्स हो सकते हैं, सप्लायर हो सकते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं, लेकिन इसके लिए कंपनी को एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है, ठीक है, और उसके बाद कंपनी ऐसा कर सकती है। सेकेंड टर्म है guys private placement of shares. Just like preferential allotment, private placement of shares में भी हम शेयर इशू करते हैं। किन को? प्राइवेटली। प्राइवेटली बोले तो किन को? यानी कि जिनको कंपनी चाहती है अपने शेयर्स देना, ठीक है, जो पहले से ऑलरेडी डिसाइडेड होते हैं। सो, इसमें भी कंपनी पब्लिकली अपने शेयर इशू नहीं करती बट प्राइवेटली इशू करती है। So private placement means an offer of securities और invitation to subscribe security to a select group of person by a company through issue of a private placement offer letter and which satisfy the condition specified in this section. जो ये सेक्शन है ना वो है सेक्शन 42, उसमें उसकी कंडीशन हमारी सेटिस्फाई होनी चाहिए तो हम प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकते हैं। इसमें हम पब्लिकली नहीं आते, हम सिर्फ कुछ गिन, गिने चुने लोगों को अपने शेयर इशू करने का ऑफर करते हैं। सो, उसे हम प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफ शेयर कहते हैं। गाइस देखो जैसे private placement of share section 42 cover करता है, preferential allotment आपका सेक्शन 42 भी कवर करता है। इसके अलावा एक और सेक्शन है सेक्शन 62 1C, उसको भी कवर करता है। बाकी दोनों का मीनिंग ऑलमोस्ट सेम ही है, बट इसमें हम शेयर इशू करते हैं कि इनको प्राइवेटली लोगों को ऑफर करते हैं और इसमें प्री डिसाइडेड होता है सब कुछ, ठीक है गाइस।
अब आगे बढ़ते हैं जिसमें नेक्स्ट टर्म है employees stock option plan. देखो जैसे नाम है एम्प्लॉयज स्टॉक मीन्स आप जो भी शेयर्स इशू कर रहे हो ऑप्शन देते हो उनको और एक प्लान लेके आते हो। अब आप अपने एम्प्लॉयज के पास एक प्लान लेके आते हो, भाई ये कंपनी के शेयर है, मार्केट में तो इसका रेट 2000 चल रहा है, हम आपको 1500 का देंगे। तो भाई आपके एम्प्लॉयज खुश हो जाते हैं कि भाई कंपनी में एटलीस्ट हमें इन्वेस्ट करने का मौका मिल रहा है, वो भी 500 रुपये सस्ते दामों पर। सो, ऐसा मौका आप अपनी कंपनी के एम्प्लॉयज़ को देते हो, यानी कि आप मार्केट रेट से सस्ते रेट पर अपने एम्प्लॉयज़ के आगे प्लान लेके आते हो। यू आर नॉट सेइंग कि भाई डंडा पड़ेगा अगर आपने शेयर्स नहीं लिए, आप ऐसा नहीं है, आप उन्हें एक ऑप्शन देते हो कि भाई अगर आप शेयर्स खरीदना चाहते हो तो सस्ते हैं, आप खरीद सकते हो। That is called employees stock option plan guys, ठीक है। और सेकेंड चीज़, इसको हम स्वेट इक्विटी शेयर्स की कैटेगरी में रखते हैं, जिसमें स्वेट इक्विटी शेयर्स की कैटेगरी में गाइस वो शेयर्स आते हैं जब कभी हम अपने प्रमोटर्स वगैरह को इशू करते हैं एज अ रेमुनरेशन, तो वो सारे शेयर्स स्वेट इक्विटी शेयर्स माने जाते हैं, तो उसी में इसको भी ट्रीट किया जाता है। इसके लिए आपको काफ़ी सारी कंडीशंस फुलफिल करनी चाहिए, जैसे कि ये शेयर्स ऑलरेडी मार्केट में इशूड होने चाहिए, ठीक है, न्यू शेयर्स नहीं होने चाहिए। सेकेंड, आपको सेबी के रेगुलेशंस को फुलफिल करना चाहिए। Third, it is authorise by special resolution pass by the company, आपको रेजोल्यूशन पास करना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा दो और कंडीशन है जिसमें आपको रेजोल्यूशन में क्या-क्या कंडीशन होती है, क्या-क्या चीज़ें मेंशन करनी है, लाइक मार्केट प्राइस क्या चल रही है, आप कितने नंबर ऑफ शेयर्स इशू करना चाह रहे हो, वो सब चीज़ें लिखनी होती हैं। और not less than 1 year has at the date of issue lapsed since the date on which the company has commenced business, तो एक साल से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। ओके सो गाइस, ये थी इसकी, इसकी कंडीशंस। आई होप आपको ये तीनों चीज़ें समझ आई होंगी, और अगर समझ आई है तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मेरे से इंस्टाग्राम और youtube पर पूछ सकते हैं। Thank you.